Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? लेकर आई हूँ बहुत ही useful kitchen tips and hacks जो आपका बहुत ही काम आएगा। साथ ही में है एक इन्फॉर्मेशन, दूध में मिट्टी का तेल क्यों डालना है, जानने के लिए पूरा वीडियो आपको वॉच करना होगा। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए इसी के साथ आज का वीडियो भी शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, जब भी हम रात में सोते टाइम बिस्तर में जाते हैं ना, तो एक बार बिस्तर में जाने से ना क्या होता है कि बिल्कुल भी वहाँ से उठने का मन नहीं होता है, क्योंकि हम बहुत ही ज़्यादा टायर्ड रहते हैं, पूरा दिन भागा दौड़ी काम वगैरह करते करते इस तरह से बहुत ज़्यादा थक जाते हैं। और जैसे कि कुछ लोगों की आदत होती है रात के सोते टाइम स्टोरी बुक पढ़ना, कई बार हम नाइट क्रीम लगाते हैं, बच्चों को दवाई वगैरह पिलाते हैं, तो इस तरह से इन चीज़ों को यूज़ करने के बाद जब रखते टाइम हमें बहुत ही ज़्यादा आलस आ जाती है। लेकिन दोस्तों देखिए, इस तरह का अगर साइड टेबल हो ना तो बहुत ही ईजीली, यानी कि बेड में बैठे बैठे ही हम साइड टेबल में इन सामानों को अरेंज करके रख सकते हैं। लेकिन अगर घर में इस तरह का साइड टेबल ना हो तब हम क्या करें, तो इसके लिए बहुत ही बढ़िया सा उपाय लेकर आ चुकी हूँ। इसके लिए आपको लेना है एक पुराना पिलो कवर। अब देखिए, हम सभी के घरों में इस तरह का पुराना पिलो कवर तो होता ही है। अब देखिए इसका यूज़ कितना बढ़िया है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, पीछे की साइड से इस तरह से पिलो कवर को मोड़ देना है। आप चाहें तो सिलकर भी इसको मोड़ सकते हैं परमानेंट तरीके से। मैं यहाँ पर सेफ्टी पिन के मदद से इस तरह से इसको टक कर रही हूँ और चारों कॉर्नर में चारों सेफ्टी पिन को मैं कुछ इस तरह से लगा दूंगी, तो ये अच्छे से देखिए तैयार हो जाएगा। अब हम इसको लेकर के बेड के साइड में कुछ इस तरह से मैट्रेस को हल्का सा उठाएंगे और मैट्रेस के नीचे दबाते हुए अच्छी तरीके से इसको फिक्स कर देंगे। तो देखिएगा ये कुछ इस तरह से पॉकेट जैसे बन करके तैयार हो जाएगा और आप इसका use as a side table ले सकेंगे, यानी कि जो भी छोटी मोटी सामान होगा उसको आप इस तरह से यहाँ पर रख सकेंगे। यानी कि इन सामानों को रखने के लिए अब आपको उठने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सुबह के टाइम फिर इसको उठा कर रख सकते हैं अपने अपनी जगह में, है ना। कितना यूज़फुल और जुगाड़ू आइडिया। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला टिप। अगला टिप मेरा नल को लेकर के है, चाहे वो वॉश बेसिन का नल हो या तो फिर किचन सिंक का नल। तो दोस्तों होता क्या है, जब हम नल चालू करते हैं ना तो पानी का छींटे इस तरह से नल में लगता रहता है और इसलिए पानी का जो वो सफ़ेद कलर का दाग, यानी कि पानी का जो आयरन वाली दाग इस तरह से नल में जम जाता है और इसलिए ना बहुत ही ज़्यादा ख़राब लगता है नल दिखने में। तो ऐसा ना हो, इसके लिए बहुत ही अच्छा सा एक उपाय लेकर आ चुकी हूँ। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, नल में लगा हुआ जो पानी का आयरन वाली दाग है उसको हमें हटाना है। तो इसके लिए आप मोम ले लीजिए और उसको कुछ इस तरह से नल में रगड़ दीजिए। रगड़ने के बाद आपको लेना है एक इस तरह का स्क्रबर। स्क्रबर के मदद से आप हल्के हाथों से इसको रब कीजिएगा तो फिर देखिएगा जो ये पानी का आयरन वाली दाग है ये मतलब बिना साबुन बिना डिटर्जेंट के बहुत ही अच्छी तरीके से रिमूव हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, नल अच्छे से साफ़ हो चुका है। अब हमें लगाना है एक जुगाड़, ताकि जब हम नल चलाएं तो पानी का टच नल में बिल्कुल भी ना लगे, यानी कि पानी का छींटे बिल्कुल भी ना लगे। तो इसके लिए आपको लेना है मोम और मोम को फिर से हमें इस तरह से नल में अच्छी तरीके से रगड़ देना है। देखिए कुछ इस तरह से, ठीक है।
और फिर उसके बाद एक कपड़ा ले लीजिए और कपड़े की मदद से मोम का जो निशान है उसको आप पोंछ लीजिए। मोम का निशान इस तरह से पोंछने के बाद भी आप देखिएगा मोम का एक हल्का सा यानी कि पतला सा जो लेयर है ना, वो नल में बना रहेगा और जिस कारण पानी नल में बिल्कुल भी रुक नहीं पाएगा। देखिए कुछ इस तरह से, तो इस तरह से पानी नल में टच ही नहीं हो पाएगा, तो पानी का आयरन वाली दाग नल में कैसे जमेगा, है ना। कितना बढ़िया सा और यूज़फुल आइडिया। उम्मीद करती हूँ कि यह आइडिया आपका बहुत ही काम आएगा। दोस्तों कुछ लोगों की कोहनी की ये वाली जगह ना बहुत ही ज़्यादा काला होता है, यानी कि काला निशान ना इस तरह से कोहनी की ये वाली जगह में पड़ जाते हैं और जिसको हटाना, जिसको रिमूव करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होती है। कई बार हम तरह तरह का रेमेडी या जेल वगैरह लगा लेते हैं, फिर भी हमें ना ज़बरदस्त रिजल्ट नहीं मिलता है। एक बार इस रेमेडी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। लेना है आधा नींबू, उसमें थोड़ा सा चीनी डाल दीजिए और इस नींबू को लेकर के कोहनी की ये वाली जगह में हल्के हाथों से रब करना है। आधा सेकंड के लिए रब करना है, दिन में एक बार करना है और आधा सेकंड के बाद ठंडे पानी से धो लेना है। फिर आप देखेंगे एक हफ्ते में ही आपको रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। बहुत ही अच्छा और यूज़फुल रेमेडी है। धीरे धीरे करके देखिएगा कोहनी का जो ये कालापन है ना वो रिमूव हो जाएगा और ठंडे पानी से जब हाथ को धुलिएगा ना, देखिएगा ये वाली जगह बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों अब देख लेते हैं अगला यूज़फुल टिप। तो यहाँ पर हमें लेना है दूध और दूध का इस्तेमाल से एक बहुत ही यूज़फुल सॉल्यूशन बना करके तैयार करूँगी जो बारिश के दिनों में बहुत ही काम आएंगे, ठीक है। अब हम इस दूध में ऐड करेंगे मिट्टी का तेल। मिट्टी का तेल डालने के बाद ही सॉल्यूशन बन करके तैयार हो जाएगा। इस सॉल्यूशन में और हमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि हम सभी को पता है मिट्टी का तेल हर तरीके का जो कीड़े मकोड़े होते हैं या जो कीटाणु होते हैं ना, उसको भगाने के लिए जो बहुत ही ज़्यादा कारगर होता है। और इस सॉल्यूशन को बनाने के लिए आपको ज़्यादा कुछ तामझाम करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। यही है इसका खासियत। बस दूध में मिट्टी का तेल डाल दीजिए और सॉल्यूशन बन करके तैयार हो जाएगा। जैसे कि प्याज, हरी मिर्ची वगैरह वगैरह हर चीज़ को बॉयल करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा। इससे कि आपका मेहनत भी बचेगा, साथ ही साथ आपको बहुत अच्छा रिजल्ट भी मिलेगा। बस स्प्रे बोतल में डाल लीजिए और हर एक उन जगहों में आप इसको स्प्रे कर दीजिए जहाँ पर आपको लगता हो कि यहाँ पर कीड़े मकोड़े ज़्यादा होते हैं। जैसे कि लाइट के आसपास कीड़े मकोड़े ज़्यादा दिखते हैं, वहाँ पर आप स्प्रे कर दीजिए। जैसे कि आप देखिए खिड़की या दरवाजे से जो छिपकली आती है तो वहाँ पर भी अच्छी तरीके से इसको स्प्रे कर दीजिए, ठीक है। और ये जो सॉल्यूशन है ना, ये केमिकल फ्री है, तो आप सभी जगहों में इसको बेफिक्र होकर के स्प्रे कर सकते हैं। जैसे कि किचन में देखिए वाटर फिल्टर के यहाँ पर जैसे कि छिपकली छुपी हुई रहती है, किचन का जो खिड़की है वहाँ पर भी इस तरह से स्प्रे कर दीजिए। और इस सॉल्यूशन का यूज़ आप हर तरह से ले सकते हैं। जैसे ही कीड़ा मकोड़ा और छिपकली को भगा सकते हैं, वैसे ही चींटियाँ को भी भगा सकते हैं। अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा चींटियाँ हैं तो चींटी के ऊपर इस तरह से आप स्प्रे कर दीजिएगा, फिर आप देखेंगे चींटी भागने लगेगी। खासतौर में इस बारिश के दिनों में इन सभी चीज़ों से हम बहुत ही ज़्यादा परेशान रहते हैं, तो ज़रूर से घर में बनाना है और इसका यूज़ लेना है। बहुत ही यूज़फुल सॉल्यूशन है।
और यहाँ पर मेरा अगला टिप है साबुन को लेकर के। जब भी हम साबुन का इस्तेमाल करते हैं ना, उसके बाद सोप केस में जब इस तरह से इसको रखते हैं तो साबुन का जो तली वाली पार्ट है वो अच्छे से ड्राई नहीं हो पाता है, जिस कारण क्या होता है इस तरह से देखिए साबुन जो है ना वो गलने लगता है। गलने से क्या होता है कि ये साबुन ज़्यादा दिन चलता नहीं है, साबुन का वेस्टेज बहुत ही ज़्यादा हो जाता है। तो इसके लिए बहुत ही बढ़िया सा उपाय लेकर आ चुकी हूँ। आपको क्या करना है, लेना है एक बोतल का ढक्कन और इस बोतल का ढक्कन को लेकर के मैं क्या करूँगी, साबुन का जो बैक साइड है ना, बैक साइड का सेंटर में कुछ इस तरह से इसको हम लगा देंगे। इसको लगाने से क्या होगा, देखिए इस तरह से सोप केस में या सरफेस में जहाँ पर भी हम साबुन को रखेंगे ना, नीचे से काफ़ी स्पेस बचा रहेगा, जिस कारण क्या होगा साबुन जल्दी ड्राई हो जाएगा और साबुन गलेगा नहीं, साबुन का वेस्टेज भी नहीं होगा। अब चाहे तो इस तरह से साबुन को वॉश बेसिन में रखकर भी यूज़ में ले सकते हैं, जिससे कि आप देखिएगा साबुन का जो निशान है ना वो वॉश बेसिन में बिल्कुल भी नहीं लगेगा, क्योंकि नीचे से देखिए काफ़ी ज़्यादा स्पेस इस तरह से बचा हुआ रहता है, जिससे कि साबुन भी ड्राई रहेगा हमेशा और इस तरह से आप बहुत ही बढ़िया तरीके से साबुन का यूज़ भी ले पाएंगे। सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो यही पेंट कर रही हूँ। I hope आप सभी को आज का वीडियो यूज़फुल लगा है। वीडियो यूज़फुल लगने पे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, साथ ही साथ एक लाइक करके मुझे मोटिवेट कीजिएगा। चैनल पे न्यू यानी कि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends and take care.